नमस्ते मेरा नम बंदना सरोज है और ये वीडियो है पीएफ के कोंट्रिबूशन के पारे में तो अगर आप भी पैरामेलिटर फोर्सेस या डिफेंस फोर्सेस का हिस्सा है तो आप कितना अमाउंट अपने पीएफ में कोंट्रिबूट कर सकते हैं जो कि आपको टाक्स फ्री इंटरस्ट दे तो वो लिमिट कितनी है साथ में इस टाइम आपके पीएफ का इंटरस्ट रेट कितना है अगर आपके पीएफ में प्रोविडेंट फंड में जो आपका एंप्रोयर है जैसे कि अगर आप गवर्मेंट सर्विस में हैं डिफेंस सर्विस में है, पाराबनेटरी सर्विस में है, तो गवर्मेंट अगर कुछ भी कॉंट्रिबूट नहीं कर रही है, तो उस केस में आपके लिमिट होगी पाच लाग रुपे एक फाइनचियल एर की, तो अगर मैं आम्ट फोसिस की बात करूँ, तो आपके पीएफ म प्रोविडेंट फंड में गवर्मेंट कुछ भी कॉंट्रिबूट नहीं करती है, जितना भी पैसा आपके पीएफ में होता है, वो आपकी सालरी का ही हिस्सा होता है, तो इस केस में एक फाइनचियल एर में, एक अप्रेल दो हजार एक्की से, अगर मैं इस साल की बात करू तो 31 मार्च 2022 के बीच में, आप 5 लाग रुपे तक अगर आप कॉंट्रिबूट करते हैं, तो जो भी इंटरस्ट होगा 5 लाग रुपे का, वो आपके लिए टाक्स फ्री रहेगा, लेकिन अगर आप 1 अप्रेल 2021 से 31 मार्च 2022 की डेट के बीच में, आपका जो पीएफ का कॉ अगर आपको टाक्स फ्री इंटरस्ट अपने प्रोविजेंट फंड से चाहिए, इस टाइम पैरामिलेटर फोर्सिस के जितने भी लोग है, और साथ में जो आंग फोर्सिस का हिस्सा है, उनके पीएफ का प्रोविजेंट फंड का जो इंटरस्ट है वो 7.1 परसेंट है, य नहीं है, तो यह आगे चेंज भी हो सकता है, तो अगर ऐसा को चेंज आता है, तो मैं आपको जरूर अप्डेट करूँगे, आपके बैंक, मुचल फंड, इंशुरेंस, सिक्योरिटीस कंपनीज, पोस्ट ओफिस, डिफेंस फोर्सिस और ट्रेवल वीडियो स्पाने के और यहां से दुसरे उपसा शेयर करें, यह थी मेरी वीडियो, कोरोना के टाइम में अपना ध्यान रखें, मिलती हूँ नेक्स वीडियो में, बाबाए